गया College of Engineering में हम लोग हैं और यहां पर auditorium आप लोग देख सकते हैं कितना शांदार बना हुआ है बच्चों के लिए कैंटीन है और यहां पर खाने पीने का विवस्ता भी है तो आप लोग एक बड़ी दिखाते हैं यह देखें कैंटीन में कुछ इस तरह का महौद होता है आज हम लोग आज चुके हैं गया में और गया का गुवर्मेंट इंजिनेरिंग कॉलेज को आज हम लोग एक्स्प्लोर करने वाले इस वीडियो में तो हम आप लोगों को इसका लोकेशन बता दें तो आपको आना होगा गया स्टेशन जैसे ही गया जंक्शन पे आप उतरत गया कॉलेज ओफ इंजिनेरिंग तो आज हम लोग इसी को एक्स्प्लोर करने वाले तो आप लोग वारे इस वीडियो में बढ़ने हैं देखे मारा भी पूरा वीडियो अगर आपको वारा वीडियो अच्छा लगे तो मारे इस वीडियो को लाइक कर दें चनल पे नहां त इस वीडियो तो यह रहा गया कॉलेज ओफ इंजिनेरिंग का इंट्रेंस गुबर्मेंट अफ बिहार इधर कुछ आप देख सकते हैं सक्षन इंटेक यहां पर सिविल इंजिनेरिंग मेकानिकल इंजिनेरिंग इलेक्टिकल और इलेक्ट्रोनिक्स इंजिनेरिंग इंजिनेरिंग के नीचे डिपार्ट्मेंट ऑफ साइंस एंड टेक्नलोजी गवर्मेंट और बिहार अप्रूब बाई एई सी टी न्यू देली तो आगे चलते हैं और सबसे पहले आपको में इंट्रेंस में जाना होगा तो आगे चलते हैं अभी यहां के और आपको देख कैसा लग रहा है सिदार्ट लेखिए कितना अच्छा यहां पर हुआ है यहां का लूकेशन खाली जंगल टाइप का है तो हम लोग चलते हैं आज हम लोग करने वाले इस वीडियो में एक्स्प्लोर और आपको दिखाते हैं तो आप लोग हमारे इस वीडियो में बने रहे ह कि मौशम काफी सुहा होना है बारिस के तरह मौशम क्या हुआ है अब लोग देख शकते हैं मौशम कि आगे चलते हैं कॉलेज काफी दूर है यहां से तो हम लोग जाते हैं आगे और देखते हैं कि यह रोड सीधे सामने जाएगा गया कॉलेज ऑफ इंजिनरी के लिए इधर भी आप लोग देख सकते हैं एक लेप साइड में बहुत बराशा वेल्डिंग है और मुझे पदा नहीं कि हम लोग को जाना कहां पर अच्छा यह हॉस्टल है यह कॉलेज का हॉस्टल है चली हम इसको लास्ट में दिखाएंगे जब उधर से आएंगे तो और सबसे पहले चलते हैं हम लोग कॉलेज के तरफ तो आप इधर भी देख सकते हैं कि इधर भी बिल्डिंग है काफी अच्छा है बट थोड़ा सा लोकेशन थोड़ा सा इसका जो है वो और्ड है क्योंकि सबसे पहले आपको गया कॉलेज ओफ इंजिनेरिंग आने के लिए आपको आना होगा गया जंक्षन पे और गया जंक्षन से आपको आटो से मुफसिल आना होगा और मुफसिल से फिर आपको आटो या फिर बस लेके आपको खिदर सराय की रोड पढ़ता है गया college of engineering जो कि हमारे पीछे में है तो आप लोग देख शकते हैं ऐसा कुछ होने वाल है तो आगे चलते हैं और आपको दिखाते हैं तो इस college को आज हम लोग explore करने वाल है मैं आपको बता दू कि ये government engineering college है और आगे चलते हैं देखते हैं क्या कुछ खास है यहाँ पर तो आप लोग हमारे इस वीडियो में बने हैं देखें हमारा यह पूरा वीडियो अगर आपको हमारा यह वीडियो अच्छा लगे तो हमारे इस वीडियो को लाइक कर दें चैनल काया होता है जिससे बच्चों काफी help होता है आगे चलते हैं हम आप लोगों को पूरा campus tour कराते हैं तो आप लोग हमारे इस वीडियो में बने हैं देखें हमारा यह पूरा वीडियो यह गाड़ जी कब से रह रह रहे हैं आप यहाँ पर हम तो रहे हैं 210 से हैं 210 से हैं बच्चा लोग कैसा है यहाँ पर अच्छा लोग ठीक पड़ा पड़ा है तो ठीक होता है ठीक है कैप जी हम लोग डालेंगे आपका वीडियो यह देख सकते हैं आप लोग यह campus हो गया गया college of engineering का और आगे हम लोग चलते हैं लाइक उधर auditorium था तो auditorium में अभी लेके चलत हैं हम आप लोग को लाइक आप लोग देख सकते हैं कितना मैं इसको एक्सप्रेश नहीं कर पा रहा हूं इतना सांदार है यह college और आगे चलते हैं देखते हैं कि अब भी हम आप लोग को दिखाने वाले हैं इस college का auditorium तो आप लोग देख सकते हैं auditorium कैसा है यहां पर गया college of engineering में हम लोग हैं और यहां पर auditorium आप लोग देख सकते हैं कितना शांदार बना हुआ है बच्चों के लिए यह government college है इधर आप दिखा सकते हैं smart board भी है स्मार्ट बोर्ड भी है बच्चों को मिलता है कि का अफी अच्छा है कि आपको मैंने campus टूर दिखा दिकारा दिया कि आगे हम लोग को कैंटीन भी मिलेगा आप देख सकते हैं यह राइट साइड में कैंटीन है और यहां पर खाने पीने का विवस्ता भी है तो आप लोग एक बड़ी दिखाते हैं यह देखें कैंटीन में कुछ इस तरह का महौल होता है कि एंटीन में अभी हम लोग हैं और यहां पर देख सकते हैं आप लोग महौल आपको यह वीडियो कैसा लगा आप लोग कॉमेंट करके बता सकते हैं अगर हमारा यह वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो मैं इस वीडियो को लाइक कर देख चैनल पर नहीं है तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर रहें थैंक्स वर वाचिंग करें अर फिन लोजी